हेलो फ्रेंड्स गुड इवनिंग गुड मॉर्निंग सॉरी आवाद जा रही है तो बता दीजेगा एक बार अब एक बार दीजेगा रही है? कि तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले आज हम लोग इंडियन डीबर्स पर बात करेंगे और पहले बता है आप सकते हैं ठीक है जूडने के लिए आपको करना क्या अप्स डाउनलोड करना नंबर डालना है और आप सब्सक्राइब करेंगे यहां पर यूपी पीसी प्रिलिम्स परवन के लिए टेस्ट स्रीज चलता है यह हिंदी इंग्लिज दोनों में होगा एवरी संड़े 10 अम होता है और 200 मार्क्स के होते हैं रैंक वन पर आएंगे तो आपको 100% का स्कॉलर्सिप सिक्समंत्याव से अधि बूस्टर थर्टी मिनट्स का सिक्स पीम पर डेली टेस्ट होता है 25 क्वेस्टिन का और यह प्रक्ति यूपी पीसी आरो यारो प्रिलिम्स बूस्टर फ्री टेस्ट सिरीज है एवरी संड़े होता है दो आर्स के गंटे की यह डियोशन होते हैं कंप्लीट सलेबस यहां पर सबसे पहले आज हम लोग पढ़ने वाले है इस टॉपिक में हम लोग हिमाल्य रिवर परी बात करेंगे इस एगे झारी ओर फिर प्रिंles लघ्यांज करेंगे इन व्रफाश्यीmber इंडियन झासमकर और हिमालन रिवर शिस्टम पर भात करेंगे तो सबसे पहले स्टार्टिंग हम लोग हिमालियन रिवर सिस्टम की करेंगे और हिमालियन रिवर सिस्टम में आपको पता है यह तीन रिवर सिस्टम पर हम लोग बात करते हैं एक पहला है इंडस रिवर सिस्टम यानि सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों पर बात करेंग उसके ट्रिभ्यूटीर्स से बात करेंगे और इसके alamon हम लोग लास्ट में ब्रह्मपुत्र नदी पर भी बात करेंगे तो इनकी ये मेन डीवर जो हैं और इनके ट्रिभ्यूटीर्स के बारे में हम लोग बात करने वाले चुकि यारो यारो का एक्जाम होने वाला है आपको पता है इसके एक्जाम में आप देखेंगे तो इससे काफी question पूछे जाते हैं है ना तो आईए start करते हैं सबसे पहले इंडस्रिवर इंडस्रिवर को मैप में समझते है ठीक है अगर आप इंडिया के मैप को देखो तो इंडस्रिवर एक इंटरनेशनल रिवर है कैसी रिवर है कार्थ आपको पता है यह कहा पर कार्राकॉरम का की विश्थार Calas Mountain के रूप में आपको देखने को मलता है तो Calas Mountain के North में ही देखोगे तो इक Glacier आपको नजर आएगा और उस Glacier को हम लोग कहते हैं BOKHAR CH U Glacier BOKHAR CHU Glacier और इसी BOKHAR CHU Glacier से या Indus River नकलती है अभी मैं आपको दिखाता हूँ पहले समझ लेज़े ये बोखर चू Glacier से यह डीवर का origin होताई यह इंडिया में आती है और लदाक वाले region में बैएते हुए पियोके होते हुए यह finally आपका Pakistan में चली जाती है पाकिस्तान में जाने के बाद या पाकिस्तान में लंबी दूरी ट्रेवल करती है और उसके बाद यह जा के Arabian Sea में गिर जाती है कराची जो कि पाकिस्तान का बंदर काहा है या इसके राइट हैंड साइड मेंiben तो यह इस तरीके से इस नदी का ओरिजिन होता है इसके अलामा देखा जाए, तो इनकी कुछ important tributaries भी हैं, सहायक नदियां हैं, जैसे आप देखोगे जेलब नदी को, चेनाब नदी को, बीन्स नदी को, रावी नदी को, बीन्स नदी को, और साती सात सतलज नदी पर भी हम लोग बात करेंगे, तो आईए एक एक करके चले हम लोग बात करते हैं, देखिए, आपको पता है कि यहाँ पर एक glacier, सौरी, एक यहाँ पर mountain range है, जिसको आप कारा कोरम कहते हो, ठीक, और आपको पता है, यहाँ पर एक mountain range है, जिसको आप लद्दाक range के नाम से जानते हैं, लद्दाक, ठीक है, लद्दाक, कारा कोरम, और यहाँ पर एक range है, जिसको आप जासकर range के नाम से जानते हो, यानि कारा कोरम, लद्दाक और जासकर, और वहीं अगर बात किया जाए, तिबबत में, तो यहाँ पर एक कैलास mountain है, ठीक है, तो अब यहाँ पर इसका origin करते हैं हम लोग, ए इंडस नदी के नाम से जानी जाती है, वो कैलास mountain के north में situated एक glacier, जिसको बोखर्चू glacier कहते हैं, उस glacier से उसका origin होता है, मैं लिख देता हूँ, बोखर्चू glacier, और यहाँ से यह नदी निकलती है, यानि तिबबत से निकलती है, ठीक है, तिबबत से निकलने के बाद यह नौर्थ और वेस्ट में बहती हुई आगे बढ़ती है, नौर्थ और वेस्ट में बहती हुए आप देखोगे, तो यह आगे बढ़ती है, अब यह नदी आगे ब कि इस तरीके से आगे बढ़ती है ना अब यहीं पर देखो कि आपको सिया चीन ग्लेशियर है कारा कोरम रेंज पर आप देखो तो सियाचीन ग्लेसियर है और इधर ही देखोगे तो आपको एक रेमो ग्लेसियर नजर आता है सियाचीन सियाचीन ग्लेसियर से आप देखोगे तो एक नदी का ओरिजिन होता है जिसको आप नुब्रा नदी कहते हो और इसी रेमो ग्लेसियर से आप देखोगे तो एक नदी का ओरिजिन होता है जिसको आप स्योक नदी कहते हो कुछ इस तरीके से तो ये रेमो ग्लेसियर से निकलने वाली स्योक नदी है और ये वाली जो नदी है जो की सियाचीन ग्लेसियर से निकल रही है इसी को हम लोग नूब्रा नदी कहते हैं, अगर आपको माली जिस सियाचीन जाना भी है, तो इसी नूब्रा नदी वैली से होते हुए आप सियाचीन तक पहुंशते हैं, साथ ही साथ आपको यह भी ध्यान में रखना है, कि अभी हाल फिल हाल में एक नदी न्यूज में बनी जिसको गलवान नदी कहते हैं यह गलवान नदी भी इस से आके नुब्रा नदी से इस साइड से मिल जाती यह तीन प्रमुख नदियों के बारे में आपको ध्यान में यहाँ पर रखना है आवाज क्लियर है ना एक बार कन्फर्म करके बता दीजेगा ठीक है तो इस तरीके से यह मिलती है आगे देखोगे तो यह है जासकर रेंज जासकर रेंज से आप देखोगे तो एक नदी का औरीजिन होता है और यह जासकर रेंज से निकलने finally इंडस river में जाकर मिल जाती है अब यह सिंधु नदी इन सभी नदीओं का जल लेकर आगे बढ़ती है और इसे आकर इक और उपर से नदी आती है जिसको आप सिगार नदी कहते हूँ सिगार नदी से मिलती है जिस फिशीर नदी को हुआ का जियुग इयुग नाँocratic, और ये हो गई नुग्रा ये कुछ नदियां हैं जो इन से आकर मिलती है और इस साइड से जो आ रही है इसको हम लोग जास कर कहते हैं अब यह नदी आगे बढ़ती है और आपको पता है प्योके में गिलगिट बाल्टिस्तान वाला छेतर है तो वहीं से गिलगिट बाल्टिस्तान में देखोगे तो एक नदी का ओरिजिन होता है गिलगिट नदी के नाम से है जानी जाती गिलगिट और गिलगिट नदी की ही ए ट्रिब्यूट्री है खासकर प्योके वाले रीजन में आप देखोगे तो इस से आकर मिल जाती है और यह सिंधु नदी से आकर मिलती है और सिंधु नदी इसका भी जल लेते हुए आगे बढ़ती है अब यह चली जाती है पाकिस्तान में पाकिस्तान में देखोगे तो पाकि कहते हैं नाम सुना होगा तो यहां पर आप देखेंगे तो आपको काबूल नजर आएगा और इसी की एक ट्रिब्यूटरी है जिसको कहा जाता है स्वात नदी ठीक और यह दोनों नदियां आती है और आकर मिल जाती है अच्छा एक चीज़ और समझना पड़ेगा आपको कि यहीं पर एक प्रमुक नदी है जिसको सोन नदी के नाम से जाना जाता है या सोहन नदी के नाम से जाना जाता है जो प्राचीन समय में देखोगे तो बहुत इंपोर्टेंट नदी भी हुआ करती थी यह इंडस नदी की ही ट्रिब्यूटरी है और यह इंडस नदी फिर कर मिल जाती है खुर्रम की ही एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है जिसको तोची नदी के नाम से जानते हैं तोची तोची नदी इस खुर्रम नदी की ट्रिब्यूटरी है जो खुर्रम से आकर मिलती है और यह खुर्रम नदी फाइनली इंडस नदी से आकर मिल जाती है और यह नदी अब आगे बढ़ती है, आगे बढ़ती है, आगे बढ़ने के क्रम में एक नदी इससे आती है जिसको गोमल नदी के नाम से जानते हैं, गोमल नदी, और गोमल नदी आकर इससे मिलती है और यह फिर इंडस नदी आगे बढ़ते हुए, बढ़ते हुए, फाइनल यह अरेवियंसी तक पहुच जाती और यहीं पर आप देखोगे तो आपको कराची सहर है जो कि एक पाकिस्तान का बंदरगाया है इसके राइट हैंड साइट पे सिच्वेटेड तो इस तरीके से यह नदी का ओरीजिन होता है और यह नदी बहते हुए कई नदियों का जल प् वह फाइनली यह पाकिस्तान तक है कि पाकिस्तान तक चली जाती है कि ठीक है इसी गोंती है सबक'ti कहां से मिल गयाा तो गोंती नहीं है गोंती कहां लखनो जो अनपूर जिसके किनारे वसा हुआ है आपका ठीक चलिए नेक्स्ट अगली नदी पर बात करते हैं जम्मू कस्मीर में आप देखोगे तो एक झील है जिसको आप बेरी नाग कहते हो और इसी बेरी नाग जिल से आप देखोगे एक नदी का ओरिजिन होता है जिसको आप जेलम नदी कहते हैं और यह जेलम नदी यहां से निकलती है और यह फाइनली जम्मू कस्मीर में बहते हुए आजात कस्मीर होते हुए यह पाकिस्तान में चली जाती है जेलम नदी के बारे में एक चीज ध्यान में रखेगा, पहली बात तो बेरीनाग से निकलती है, जम्मू कसमीर से निकलती है, दूसरी चीज आपको ये ध्यान में रखना है कि इसी बेरीनाग जिल के किनारे ही आपका स्री नगर बसा हुआ है, श्री नगर जो है इसी जेलम नदी के किनारे बसा हुआ है और श्री नगर की बात किया जा तो जेलम नदी के किनारे बसा हुआ है और यही नदी जब आगे बढ़ती है तो यहीं पर देखोगे तो आपको इंडिया का सबसे बड़ा मीठा पानी का जील वुलर जील नजर आता और इसी बुलर जील के आगे इससे एक नदी आकर मिलती है जिसको कहा जाता है किसन गंगा नदी और ये किसन गंगा नदी आकर इससे मिल जाती है और इसी के आगे देखोगे एक परियूजना है एक डैम बनाया गया है जिसको तुलबुल डैम के नाम से जना जाता है मैं यहां लिख देता हूँ तुल बुल तुल बुल परियोजना है जो की जेलम नदी पर है और किसन गंगा नदी जो की उपर से आकर मिल रही है किसन गंगा नदी पर भी देखोगे तो एक परियोजना है जिसको किसन गंगा परियोजना के नाम से जानते हैं अच्छा एक चीज मैं यहाँ पर और बता दू कि यह वाला जो रीजन आप देख रहे हो यहाँ से एक और नदी आकर इस सिंदो नदी से मिलती है जिसको सुरू नदी के नाम से जाना जाता है तो द्रास नदी सुरू की ट्रिब्यूटरी है और यह जाकर इंडस नदी से लेफ्ट हैंड साइड से मिल लाती है तो सुरू नदी को भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा ठीक द्रास नदी को भी याल रखिएगा कभी कभी एक्जाम में पूछ लेता है कि द्रास नदी कि इसकी ट्रिब्यूट्री है तो इंडस नदी की ठीक तो यह किसन गंगा नदी हो गई यह तुलबुल पर यूजना हो गया इसके बाद यह जेलम नदी आगे बढ़ती है और आजाद कस्मीर में ही इस पर एक डैम बनाया गया इस नदी पर जिसको मंगला डैम के नाम से जना ज मंगला डैम कहते हो जेलम नदी पर और यह फिर जेलम नदी आगे बढ़ते हुए जाती है पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाद देखोगे तो एक ऐसा जहाँ है जिसको जंग के नाम से जानते हैं उसी जंग नामक जहां पर यह चेनाब नदी से आकर मिल जाती है तो तो फिर से सुन लीजे इसके बारे में कुछ चीजे, पहली बात तो बेरिनाग लेक से निकलती है जम्मू कस्मीर से, जम्मू कस्मीर से निकलने के बाद यह आगे बढ़ती है, स्टीन अगर आप देखोगे तो इसके किनारी बसा हुआ है, यह आगे बढ़ती है जेलम नदी और वुलर लेक से होकर यहां आगे बढ़ती है, गुजरती है, किसन गंगा इसकी प्रमुक सहायक नदी है, उसके बाद देखोगे तो एक परियोजना यहां पर तुलबुल परियोजना भारत में और एक मंगला परियोजना आपको देखने को मलती है, इसी नदी पर, और यह फाइनली जंग के पास जाकर जेलम नदी, चिनाब नदी से मिल जाती है, अब चिनाब नदी को जानते हैं, चिनाब नदी के बारे में पहली बात यह ध्यान में रखना है, कि चिनाब नदी बड़ा लाचला दर्रे से होकर निकलती है, उसका ओरिजन होता है, उत्तरा खंड सन्द्र और नाम से यह आंब से जानी जाती है और यह यही नदी आगे चलकर चेनाब के नाम से जानी जाती है जो की सिंध्व नदी की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी गया यह उत्रा हिमांचल प्रदेश हो गया और हिमांचल प्रदेश के बाद यह फिर आगे बढ़ती है और यह जम्मू कस्मीर जाती है और जम्मू कस्मीर के बाद यह फाइनली पाकिस्तान में चली जाती है और पाकिस्तान में जाकर जंग के पास जेलम नदी इस से आकर मिल जाती है ठीक है तो पहली बात बड़ा लाचला दर्रा दो सरीताओं से मिलती है चंद्र और भागा के नाम से बनती है हिमांचल प्रदेश से इसका ओरिजिन होता है और यह आगे बढ़ते हुए जम्मु कस्मीर में जाकर यह फाइनली गिर जाती है समाहित हो जाती है जेलम नदी का पानी लेते हुए आगे बढ़ जाती है हाँ हाँ पाकिस्तान हिमांचल प्रदेश से निकलती है चंद्र और भागा के नाम से चंद्र भागा नेक्स्ट आईए अगली नदी पर बात कर लेते हैं अगली नदी जो है अच्छा अगली नदी प सबाद नदी से पूछा था कौन सी नदी डायरेक्टली सिंद्धु नदी से मिल जाती है तो अगर आप चेनाव नदी नदी अगली नदी पर बात आघे नात करें तो अगली नदी का नाम है रावी नदी नदी के बारे में आपको पता होगा कि रावी नदी का ओरिजिन रुहतांग दर्रे से होता है जिसको आप रावी नदी के नाम से जानते हैं रावी नदी हिमांचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे से निकलती है और यह फिर आगे बढ़ती है चमबा घाटी से होते हुए यह आगे बढ़ते हुए चली जाती है पंजाब में यानि हिमान्चल प्रदेश और उसके बाद पंजाब में होते हुए यह फाइनली पाकिस्तान में जाकर इस चेनाब नदी से मिल जाती है चेनाब नदी से वहाँ पर यह मिल जाती है ठीक है तो इस रावी नदी को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा रावी नदी के बाद देखा जातो रोहतांग दर्रे के पास ही आप देखोगे तो एक कुंड है एक जलासे टाइप का है जिसको व्यास कुंड के नाम से जानते हैं हम लोग और इसी व्यास कुंड से हिमान्चल प्रदेश से एक नदी निकलती है जिसको हम लोग व्यास नदी कहते हैं और हिमांचल प्रदेश में ही इसी व्यास नदी पर एक डैम बनाया गया है जिसके बारे मैंने आपको बताया हुआ था इस डैम का नाम है पोंग डैम नाम सुना होगा आपने हिमांचल प्रदेश में ही इसी नदी पर हाँ हाँ बिल्कुल इसी रावी नदी की बात किया जाए या व्यास नदी की बात किया जाए तो व्यास नदी जो है या व्यास नदी आपका रोहतांग पास के पास इस्थित व्यास कुंड से निकलती है और इसी पर एक पूंग परियूजना है जिसको व्यास परियूजना या व्यास डैम के नाम से भी जाना जाता है और फाइनली यह नदी हिमानिचल प्रदेश से होते हुए पहुच जाती है पंजाब में और यह पंजाब में चली जाती है और पंजाब में पहुँचने के बाद या फाइनली एक जहां है जिसको हम लोग हरीके नाम से जानते हैं हरिके एक इस्थान है पंजाब में आपको देखने को मिलता है और इसी पंजाब में हरिके के पास यह जाकर अपना जल सतलज नदी में गिरा देती है या सतलज नदी से जाकर मिल जाती है पहली चीज़ दूसरी चीज ध्यान में रखिएगा, एक नदी है जिसको आप सतलज नदी के नाम से जानते हो, सतलज नदी देखोगे तो यह भी तिबबत से निकलती है, यह भी भारत से इसका ओरिजिन नहीं होता है, यह भी तिबबत वाले कैलास माउंटेन के इधर साउथ में देखोगे तो एक आपको दिखाई देगा जील है, जिसको हम लोग मान सरोवर जील कहते हैं, लेकिन इसका ओरिजिन मान सरोवर जील से नहीं होता है, उसी मान सरोवर जील के पास इस्थित एक और जील है जिसको राकस ताल जील कहते हैं, राकस ताल और इसी राकस ताल जील से इस नद यहीं पर बता दूँ यहीं पर एक दर्रा है एक पास है जिसको सीप कीला दर्रा के नाम से जाना जाता है और यह सीप कीला दर्रे से होते हुए यह इंडिया में हिमांचल प्रदेश में आती है और हिमांचल प्रदेश में जब यह आती है तो इसी नदी पर तीन आपको देख देखिए पहले डैम की अगर हम लोग बात करें तो एक का नाम है नाथपा ज्हाकरी डैम यह नाथपा ज्हाकरी डैम आपको हिमानचल प्रदेश में 17 नदी पर देखने को मिल जाएगा इसी के आगे आप आगे बढ़ोगे तो इसी पर एक और डैम दिखाई देगा धिमानचल प्रदेश में जिसको आप भाखरा डैम के नाम से जानते हो और इसी भाखरा डैम के आगे पंजाब में देखोगे कुछ किलो मीटर दूरी पर आपको एक और डैम दिखाई देगा जिसको आप नांगल डैम के नाम से जानते हो नांगल डैम तो ये नात्पा जहाकरी डैम भाकरा डैम और ये नांगल डैम यह तीन प्रमुप डैम आपको इस नदी पर देखने को प्राप्त होते हैं अच्छा एक चीज और यहां पर ध्यान में रखियेगा इस इस 17 नदी की। कि इस इस 17 नदी की।्य। को मिलती है और उस ट्रिब्यूटरी का नाम है इस पीती नदी यहां लिख देते हैं इस पीती नदी यह इस पीती नदी और इस पीती नदी की ही एक ट्रिब्यूटरी है जिसको आप पिन नदी कहते हो और यह पिन नदी स्पीती नदी से आकर मिल जाती है और पिन वैली नेश साथ ही साथ आपको यहां पर एक चीज और चीज ध्यान में रखना है, कि जहां पर भाखरा डैम बनाया गया है, इसी भाखरा डैम के पीछे ही देखोगे, तो आपको एक रिजर्वियर देखने को मिलता है, जील टाइप का माना और इन्मित जलासे टाइप का देखने को मिलता है, और उसी को हम लोग गोविंद सागर जलासय के नाम से जानते हैं गोविंद सागर जलासय के नाम से जाना जाता है ठीक, तो इस तरीके से यहां पर यह आपने देखा साथ ही साथ आपको यह भी ध्यान में रखना है कि जहां पर यह सतलज नदी और बिंस नदी निकल मिलती हैं, जहां पर आपका हरी के नाम की स्थान है, वहीं पर आपको एक वेट लेंड देखने को मिलता है, एक आदर भूमी देखने को मिलता है, जिसको हरी के वेट लेंड के नाम से भी जानते हैं, वहीं से एक नहर भी दे गांधिनेयर ठीक है इस तरीकी से और फाइनली आप देखोगे तो यह नदी फिर आगे बढ़ते हुई आपका पाकिस्तान में चली जाती है और पाकिस्तान में चली जाती है और जाते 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 यह फाइनली आपका मिल जाती है चेनाव नदी चेनाव नदी और 17 नदियों का जल प्राप्त करती है जिसमें आपका जेलम है चिनाब है व्यास है रावी है और सतलच का अल्रेडी है तो चिनाब नदी व्यास सतलच रावी और जेलम का जल प्राप्त करती है और पांच नदियों का जल प्राप्त करने के बाद यह पंचनत के नाम से जाने जात फाइनली पाकिस्तान में एक जहां है जिसको आप कहते हो मीठन कोट तो पाकिस्तान के मीठन कोट में यह पंचनत जो है पांचों नदियों का जल यह फाइनली जाकर मिल जाता है इंडस नदी से और फिर इंडस नदी आगे बढ़ती है और आगे जाकर यह गिर जाती है कहां पर यह आगे जाकर गिर जाती है आपकी और एबियन सी में और अब सागर में और कराची बंदरगा इसके राइट हैंड साइड आपको देखने को मिलता है ठीक है अब कोई क्वेस्चन है तो पूछिए इस से रिलेटेट इस नदी से रिलेटेट कोई क्वेस्चन है इस नदी से रिलेटेट तो पूछिए फिर हम लोग अगली नदी पर बात करते हैं जिसको हम लोग कहते हैं ब्रह्मपुत्र नदी ब्रह्मपुत्र नदी कोई कन्फ्यूजन नहीं है कि चलिए फिर आगे बढ़ते हैं कि कन्फ्यूजन नहीं है तो यह सारी चीज़े एक बार रिवाइस करा देते हैं मैंने बताया इंडस नदी जो की निकलती है आपका कैलास माउंटेन के नौर्थ में इस्थित एक बोखर्चू ग्लेसियर से उसको वहाँ पर सिंखी खंभान के नाम से जना जाता है और फिर अच्छा एक चीज़ और ध् प्योके वाले रीजन में तो वहीं पर एक गहरे गार्ज का निर्माड करती है एक महा खड का निर्माड करती है गहरे गार्ज का निर्माड करती है और इस गहरे गार्ज को हम लोग सिंधुगार्ज के नाम से जानते हैं सिंधुगार्ज सिंदुगाज एक महा खड़ बनाती है यानि हिमाले को काड़ते हुए फिर यह आगे बढ़ती है ठीक है हाँ इंडस कार्ष चलिए बात कर लेते हैं अब हम लोग गंगा पे हैं कि ब्रह्मपुत्र पे पहले ब्रह्मपुत्र विबात कर लेते हैं अब ब्रह्मपुत्र नदी देखिए ब्रह्मपुत्र नदी के ओरीजन के संदर में आपको ये ध्यान में रखना है कि ब्रह्मपुत्र नदी का जो ओरीजिन होता है यह भी तिबबत से ही होता है यह भी जो निकलती है वह तिबबत से निकलती है तिबबत से तिबबत में ही आप देखो गे तो ग्लेसियर है जिसको हम लोग कि छेमा यूंग-डूंग लेसियर के नाम से जानते हैं युम्य, यूंग-डूंग्ग तो यह चेमा यूंग्डूं ग्लेसियर से इस नदी का ओरिजिन होता ठीक है और यह निकलने के बाद इस्ट में बहती है इस तरीके से इस्ट में बहती है अभी फिलहाल इतना इसको ध्यान में रखिए चेमा यूंडूंग्ड ग्लेसियर से निकलती है और अपने इस्ट में बहती है और इसको शांगपो के नाम से जना जाता वहांपर यानि तिब्बत में इस नदी को शांगपो के नाम Σे जना जाता तिब्बत सांग पो कहलाती ठिक और यहां से यह तिब्बत से निकलने के बाद फाइनली यहीं पर आप देखोगे तो यहीं पर एक माउंटेन इपीक है जिसको हम लोग कहा जाता है जिसको कहा जाता है नामचा बरवा यह नामचा बरवा को क्रॉस करते हुए नौर्थ से यह फाइनली भारत में ही मांचा स्वरी अवनाचल परदेश में एंटर करती है अब कैसे करती है इसको आगे समझते है हाँ हाँ सांग कैसे करती है द्यान से देखिए मैंने अभी बताया कि यह नदी ऐसे आती है इस तरीके से ठीक है इस तरीके से और यहीं पर एक मांटेन है जिसको आप कहते हो नामचा बरवा नामचा बरवा से होते हुए यानि उस नौर्थ को क्रॉस करते हुए यह आगे बढ़ती है और जब यह आगे बढ़ती है तो पहले हिमाले को काटती है और हिमाले को काट कर देखोगे तो यहीं पर एक गहरे गार्ज का निर्माड करती है और उस गहरे गार्ज को हम लोग दिहांग गार्ज के नाम से जानते हैं किस नाम से तो इसी को दिहांग गार्ज के नाम से जाना जाता है दिहांग गार्ज दिहां गार्च का निर्माड करती है यानि यह हिमाले को काट कर एक गहरे गार्च का निर्माड करती है एक महाखड का निर्माड करती है अब यह नदी क्या करती है फिर यह अवनाचल प्रदेश में आती है अवनाचल प्रदेश में आप देखोगे तो एक माउंटेन एक पहा पहाड़ी दिखाई दे गिसको मिसमी कहते हों तो यह नदी मिसमी और आवटर यह दो पहाड़ियों के बीच से होते हुए आगे बढ़ती है अना चल पर्रदेश में थीक है यह नदी आगे बढ़ती है दिहांग कहां पर दिहांग इसको अवनाचल प्रदेश में कहा जाता है तिब्बत में यह सांग्पो के नाम से जानी जाती है और जब यह अवनाचल प्रदेश में पहुचती है तो इसको दिहांग कहा जाता है और वहां परियत दिहांग गार्ष का निर्मार करती है अब होता क्या है जब यह नदी आगे बढ़ती है अवनाचल प्रदेश में तो अवनाचल प्रदेश में बहते हुए यह पहुच जाती है असम में चली आती और असम में देखोगे तो इससे दो दो नदियां आकर मिलती है एक तो इंडिया और च दुखने का उरजिन होता है जिसको आप दिवांग नदी कहते हों और एक और नदी है जो चाइना के तिभबत वाले चहत्र से निकलती है और उसको हम लोग लोहित नदी के नाम से जांते हैं तो प्रभित नदी और दिवांग नदी ये दो नदियां आकर मिल जाती हैं किस से ये दो नदियां आकर मिल जाती हैं ब्रह्मपुत्र नदी से और ब्रह्मपुत्र नदी से कहां पर मिलती हैं असम्मे मिलती हैं जब ये दोनों नदियां आकर ब्रह्मपुत्र से मिल जाती हैं अस फिर समझे इसके बाद इसे जब लोईत और दिवांग मिल लाती है तो यह फिर ढ्रम vetre ngad से जानी जाती है अब यह नदी आगे बढ़ती यह कि कि आगे बढ़ती है जब यह नदी आगे बढ़ती है तो इस जिसकी एक और प्रमुख ट्रिब्यूटरी है जो कि नागा लैंड से निकलती है जिसको हम लोग धन्सरी कहते हैं धन्सरी एक और प्रमुख ट्रिब्यूटरी है जिसको कपिली के नाम से जाना जाता है एक और प्रमुक ट्रिब्यूट्री है जिसको क्रिश्णई के नाम से जाना जाता। इसकी इनको थोड़ा सा ध्यान में रखेगा जो इनके लेफ्ट हैंड साइट से आकर मिल जाती है अब राइट हैंड साइट की बात कर ले तो राइट साइट से मिलने वाली एक प्रमुक नदी और सबसे बड़ी इसकी सहायक नदी जिसको सुबन स्री कहा जाता है यह तिब्बत वाले रीजन से निकलती है और यह अउनाचल प्रदेश आती है और अउनाचल प्रदेश के बाद चली जाती है और जाकर ब्रमुक पुत्र नदी से असम्मे मिल जाती है ये मैं बता दूँ कि ये आपका ब्रह्मपुत्र नदी की सबसे लंबी, सबसे बड़ी सहायक नदी आपको देखने को मिलती है और इसको हम लोग सुबन स्री के नाम से जानते हैं सुबन स्री की ही एक ट्रिब्यूटरी है जिसको रंगा नदी कहते हैं रंगा रंगा नदी सुबन स्री की महत्वपून और सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी आपको देखने को मिलती है अब ये नदी आगे बढ़ती है आगे बढ़ने के करम में देखोगे तो अवनाचल प्रदेश से एक नदी का ओरिजिन होता है जिसको कामेंग नदी कहते हैं ये अवनाचल प्रदेश से निकलती है इसको कामेंग नदी के नाम से जाना जाता है ठीक है इसके बाद और एक नदी को ध्यान में रखी जिसको हम लोग मानस नदी कहते हैं मानस नदी और यह मानस नदी भी आपका भुटान होते हुए चाइना से कई स्रोतों में निकलती है भुटान होते हुए यह असम में आती है और असम में आ कर यह ब्रह्मपुत्र नदी स मिल जाती हैं और इस नदी को हम लोग मानस नदी की नाम से जानते हैं ऐसे तो और भी सहायक नदियां हैं जैसे पुतिमारी हो गई और भी सहायक नदियां आपको देखने को मिल जाएगा तिब कई नदी हो गई तो यह सब और भी ट्रिब्यूटरी हैं लेकिन मुखित मानस न यह भूटान से निकलती है और यह धुबरी के पास असम में एक जहां है धुबरी उसी धुबरी के पास यह जाकर आकर मिल जाती है आपकी ब्रह्मपुत्र नदी से भूटान से निकलने वाली यह संकोष नदी धुबरी के पास जाकर असम में ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जा संकोष नदी के बारे में आपको यह एक चीज और ध्यान में रखना है कि संकोष नदी वेस्ट बेंगॉल इधर वेस्ट बेंगॉल है और इधर देखोगे तो आपको असम दिखाई देगा यह वेस्ट बेंगॉल और असम के बीच गुड मॉनिंग आई यह वेस्ट बेंगॉ ये और बौंडरी पर वहत वह मिल्जाने अब ब्रह्मपुत्र नदी का आजमन होता है बांगलादेस में यह आ जाती आ जब यह नदी बांगलादेस में पहुंश्ट है तो आप को यहां पर यह ध्याना में रखना है कि बांगलादेस में इसको जमुना के जाना जाता है वहां पर यह जमुना कहलाती है और जमुना के नाम से इसको जाना जाता है और बांगलादेश में ही इससे एक महत्वपूर्ड ट्रिब्यूटरी आके इससे मिलती है आप देखोगे तो यह है सिक्किम और सिक्किम पे ही आप देखोगे तो सिक्किम में एक ग्लेसियर है जिसको जेमू ग्लेसियर कहते हैं आधात सपरो की मात्रा तो लामो तो लामो लेक यह एक जील है जहां से तिस्ता नदी का ओरिजिन होता है इस नदी को कहते हैं तिस्ता नदी तिस्ता नदी या तो जेमू ग्लेसियर दिया है तो ठीक या तो वहां पर कई जीले हैं और उन जीलों में से एक जील है तो लामो औ और उस glacier का पानी जील तक आता और इस जील से इस नदी का origin होता तिस्ता नदी और यह सिक्किम से होते हुए दारजलिंग वाले छेत्रों से West Bengal होते हुए finally आपका पाकिस्तान में चली जाती है और पाकिस्तान में जाकर मिल जाती है आपकी ब्रह्मपुत्र नदी से इसके बारे में एक चीज ये भी ध्यान में रखिएगा कि इसी सिक्की में प्रवाहित होने वाली इस नदी के एक ट्रिब्यूटरी है जिसको आप रंगीत नदी की नाम से जानते हो जो इसके राइट हैंड साइट से आकर इससे मिलती है रंगीत नदी रंगीत नदी की बात किया जा तो यह इसकी ट्रिब्यूटरी है और रंगीत नदी वेस्ट वेंगॉल तथा सिक्किम के बीच बाउंडरी पर बहती है सिक्किम और वेस्ट वेंगॉल की बाउंडरी पर बहने वाली ये जो रंगीत नदी आप देख रहे हो यह जाकर तिस्ता नदी से मिलती है और फिर तिस्ता नदी जाकर बांगलादेश में ब्रंभ पुत्र नदी से मिल जाती है इतनी चीज़े समझमाई आईए आगे बढ़ते हैं अब एक चीज़ा और समझीए यहीं पर एक नदी है जो कि मड़ी पूर हिल से निकलती है ये मड़ी पूर हिल ये मड़ी पूर हिल से निकलती है यह मड़ीपूर हिल से निकलती है और मड़ीपूर हिल से निकलने के बाद ध्यान में रखेगा यह चली जाती है कुछ दूरी तक आपका नागा लेंड ऐसे और नागा लेंड के बाद यह फिर मडीपूर में आती है और मडीपूर के बाद आने के बाद यह थोड़ी दूर तक मिजोरम में जाती है यहाँ पर बनाया नहीं है लेकिन जान लिजे थोड़ी दूर तक मिजोरम में जाती है और मिजोरम के बाद यह नदी असम में आती है और असम के बाद यह चली जाती है बांगलादेश में और बांगलादेश के बाद यह फाइनली बांगलादेश में ही आप देखोगे तो इस ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाती है फिर से सुनिए इस नदी का ओरीजिन मरीपूर हिल से होता है मरीपूर में और यह फिर नागा लैंड में जाती है थोड़ी दूर तक और फिर यह आपका मनीपूर में पहती हुए थोड़ी दूर तक मिजूरम में जाती है और उसके बाद यह असम में चली जाती है यानि कुल मिला कर देखा जा तो यह इंडिया के चार राज्यों में प्रवाहित होती है इस नदी को स्टार्टिंग में बराक नदी के नाम से जाना जाता है जब यह नदी असम और वेस्ट बेंगॉल के बॉर्डर पर या सीमा पर बहती है तो इसको सुर्मा नदी के नाम से जाना जाता है और यही नदी जब और आगे बढ़ती है तो यही नदी मेगना के नाम से जानी जाने लगती है तो आगे पहला अपर इस्टीम बराक मिडिल वाला सुर्मा और सबसे नीचे वाला मेगना है और यही मेगना नदी जाकर फाइनली इस ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाती है Actually इसको ब्रह्मपुत्र नदी कहना गलत होगा क्यों कहना गलत होगा? क्योंकि यहां से एक नदी आती है जिसको गंगा नदी कहते हैं और यह गंगा नदी एक धारा चली जाती है वेस्ट वेंगॉल में जिसको आप हुगली नदी के नाम से जानते हो और इसी की एक धारा भागिरती के नाम से बांगलादेश में आ जाती है। बे ओफ बेंगॉल में विश्व के सबसे बड़े डेल्टा सुन्दर बन डेल्टा या गंगा ब्रहपुत्र डेल्टा का निर्माड करती है। ठीक है तो फिर से समझे इसका ओरिजिन कहां से होता है ब्रहपुत्र का तो आप कहोगे चेमा यूंगडूं गलेसियर तिब्बत से। इस्ट की ओर बहते हुए सांगपो के नाम से आगे बढ़ती है और यह आउनाचल पदेश में प्रवेश करते समय एक गहरे गार्च का निर्माड करती है जिसको दिहांग गार्च के नाम से जानते हैं। यह आगे बढ़ते हुए अबोर और मिस्मी पहाडियों के बीच से अवनाचल पदेश में होते हुए असम में आती है। इससे दिबांग तथा लोहित नदियां आकर मिलती हैं। लोहित नदी पर आपको पता है कि धोला से सदिया के बीच में भारत का सबसे बड़ा नदी पुल बनाया गिया है जिसको भुपेन हजारी का नदी पुल के नाम से जानते हैं। सुबन सिरी के नाम से जानते हैं। वो भुटान से तिब्बत से निकलते हुए अवनाचल पदेश होते हुए असम में आकर मिल लाती है इससे। उसी की एक ट्रिब्यूटरी है रंगा नदी जिया भरेली एक ट्रिब्यूटरी है इसकी जिसको कामेंग के नाम से जानते हैं मानस नदी इसके ट्रिब्यूट्री है, संकोस नदी इसके ट्रिब्यूट्री है, और तिस्ता नदी इसके ट्रिब्यूट्री है, फाइनली यह जब गंगा नदी से मिलकर आगे बढ़ती है, तो बराक नदी जिसे सुर्मा और मेगना के नाम से जाना जाता है, वह आकर इससे म कोई डाउट्स हो तो पूछ लीजे फिर हम लोग गंगा नदी पर आते हैं कोई डाउट नहीं है देख लीजे कोई डाउट होते हैं कि एक मिनट का टाइम दे देते हैं कि क्योंकि उसके बाद हम लोग को गंगा नदी पढ़ना है ठीक है कोई कन्फूजन नहीं तो पढ़े गंगा नदी पर आया है कि एक चलिए कोई कन्फूजन नहीं है तो फिर गंगा नदी पर चलते हैं ठीक है कि देखिए गंगा नदी आपको पता ये भी हिमाले तंत्र का ही एक भाग है जिसको आप गंगा नदी के नाम से जानते हो और गंगा नदी एक पवित्र नदी है और उसके जलका उभी उप्योग आप अलग अलग जहों पर करते हो है ना तो गंगा नदी कि अगर बात किया जाए आईए आईए रिसी के इस वेलकम में तो पूछ रिकर है कि चली है तो आई तो आईए गंगा नदी पर बात कर लेते ने क्लिटी बात किया जानट तो गंगा नदी जो है ब कि मेली एक छीज्छे के पीज़ान में रखे कर यहां पूल के लुक्छी जाती या अपको यार्य जो आपको जलप्रपात बताया डेम भी पढ़ाया टनुवर्व भी पढ़ा रहे हैं कुछ और भी चीजें ऐसे ही छोटीvy चीजें बढ़ेंगे ठीक है गार्ज क्या होता है मालीजे यहां से कोई नदी बह रही है ठीक है और मान लिजे इस लैंड का जहां पर यह बह रही है इस लैंड का अपलिफ्टमेंट होने लगे या ऊपर उठ जा या मान लिजे यहां पर किसी माउंटेन का ही निर्माड होने लगे इस तरीके से ठीक है इस तरीके से माउंटेन का ही निर्माड हो जाए लेकिन यह जो नदी यहाँ पर बह रही है यह धीट धीट वर्स सुनें धीट धीट जो भी कहते हैं गाउं में धीट टाइप की यह नदी है यानि यह अपना मार्ग नहीं बदलना चाहती जैसे अमोमन क्या होता है जै लेकिन कुछ नदीयां ऐसी है जो बहुत पहले से प्रवाहित हो रही है और वहां पर माउंटेन के निर्माड के बाद भी वह अपना रास्ता नहीं बदलती है उस कंडीशन में क्या होगा उस कंडीशन में अगर मान लीजे यह माउंटेन बहरा उपर उठ भी रहा है तो ज जहां से यह नदी पहले से बह रही है अगल बगल वाला माउंटेन वाला रीजन तो उठ जाएगा अपलिफ्मेंट हो जाएगा यह उपर उठ जाएगा लेकिन जहां से यह नदी बह रही है वह उस माउंटेन वाले रीजन को या उस एरिया को उस छेत्र को कट करती चली ज चली जाएगी यानि इसको उपर उठने नहीं देगी और अगल बगल वाले छेत्र को अगर आप देखोगे तो उसकी तुल्ला में यह काफी उठ गया रहता है और कुछ इस तरीके से आपको बनावट देखने को मिलेगी जैसे यह वाला है कि ठीक है अरे बिल्कुल बनाएंगे मिनरल्स वाला भी मैंने सायद सेड्डूल में रखा है वर्ल्ड के इंपॉर्टेंट्स मिनरल्स वाला टॉपिक इंडस्ट्रीज वाले एरिया वाले बनाने वाले हैं तो पढ़ाएंगे यहां पर देखिए तो मालीजे यह नदी बह रही है और इ वो खड़ी एक हडी गह्राईबाली जो ढ़ाल है खड़ी ढाल आपको देखने को मिलेगी एक गहरा भाग देखने को मिलेगा यही वाला गार्ज जैसी आप Dạ नदी के बारें बता है तो इंडस नदी जब गिलगिट के आसपास पहुशती है तो वहां पर हिमाले को कट करते हुए गार्ज इसी तरीके से महाखड का निर्माड करती है आप दिहांग नदी को देखो जब यह पहुशती है तो हिमाले को कट करते हुए जब आती है उनाचल और यही जो गार्च होता है इसी का और ज़्णा विष्ष्ट्रित रूज ya जाता है जैसे कि आप देख लोगे तो आपको कई डेखने का मिल जाए रैंड कहनेँ अपसे का देखह दोएडह सबसे बड़ा केरी है तो तीनों में यही है से बड़ा जो गार्ज हो गया और गार्ज से भी विष्टित हो गया तो वो कैनियन हो गया बाकि इस पर बारे में मैंने वीडियो बनाया है एक एक के बारे में आप देख लीजेगा आईए पहले गंगा को हम लोग समझते हैं देखें गंगा नदी का ओरीजिन कैसे होता है तो पहले यहां पर समझा दे आप फिर उसके बाद आगे बढ़ते गंगा नदी का ओरीजिन जो होता हुँ हिमालेई छेत्र से होता है हिमालेई छेत्रों में आप देखोगे तो उत्तरा खंड में एक जहां है उत्तरकासी जिले इस जिले में आप देखोगे जहां है गोमुख और उसी गो jayr देखने को मिलता है जिसको आप कहते हूँ गंगोतरी तो गोह मुंख के पास से उत्राखंड से इसका ओरीजिन होता रहता है जो कि यह अब यह गंगा नदी भाग रथी के नाम से उत्राखंड से निकलती है पिर यह यूपी में आती है यूपी में विजनोर जिले से entry मारते हैं और विजनोर जिले से entry मारते हुए ये प्रयाग रात से होते हुए ये बिहार में जाती हैं और थोड़ी सी दूरी पर यह देखोगे तो जार्खन में भी जाती है और जारखन के बाद यह दो वितरिकाओं में बढ़ जाती है, दो डिस्ट्रिब्यूटरी में बढ़ जाती है, वितरिका मतलब या डिस्ट्रिब्यूटरी मतलब क्या होता है, वितरिका का मतलब हो गया, जैसे मालीजी यह कोई नदी है, बड़ी नदी है, और यह दो भागों और इसका पानी दुबारा कभी न मिले इसका पानी दुबारा एक दूसरे से कभी न मिले जैसे कि माली जे गंगा नदी को ही देखिए ये वेस्ट बेंगॉल में हुगली के नाम से चली जाती है और आगे भागरती के नाम से चली जाती है लेकिन इसका पानी एक दूसरे से फ ब्यूट्री ये सहायक नदी हो जाती है, कभी कभी क्या होता है लड़कियां जैसे चोटी बानती हैं, गूथती हैं, नहीं गूथती हैं, लड़कियों को देखोगे ऐसे चोटी गूथती हैं, ऐसे, ऐसे, तो ऐसे गूथा करती हैं, तो आप देखोगे तो कुछ नदियां ऐ ऐसी भी होती हैं कुछ नदियां क्या करती हो बहते हुए आती हैं इस तरीके से और जब यह बहते हुए आती हैं तो अपने साथ काफी sentiments लाती हैं और यहां पर deposit कर देती हैं अब यह दो भागों में divide हो जाती हैं ऐसे ऐसे बढ़ गई फिर आगे चल कर यहां दोनों एक दूस ठीजिस में से जानते हैं और इस प्रकार की इस्तलाक्रितिया इस प्रकार की नदी की बात किया जाए तो ब्रह्म पुत्र नदी अब देखोगे तो ब्रह्म पुत्र नदीrek ऐसा काम करती है जब यहां असे वैली वाले रीजिते का निर्माड किया गया कई रिवर आइलेंड का निर्माड किया गया कई नदी द्वीपों का निर्माड देखने को मिलता है और उसी नदी द्वीपों में आप देखोगे तो माजुली नदी द्वीप जो कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है वह यहां पर आपको देखने को मिलता है ब्रह्मपुत्र नदी पर है ना तो यह गुम्फित नदी फिलहाल आईए हम लोग गंगा नदी पर चलते हैं देखिए गंगा नदी पहली बात तो यह उत्राखंड यूपी बिहार जारखंड और वेस्ट वेंगा यह इतने राज्यों में होकर बहती है एक छोटा सा हुमवक यहां पर मैं देदेता हूँ आपको यह पता करना है कि यूपी के कितने डिस्टिक से होकर गंगा नदी बहती है ठीक है ना यूपी नदी कितने यूपी के कितने डिस्टिक से होकर गंगा नदी बहती है पता करिएगा ठीक है आईए अब हम लोग समझते हैं तो पहले उत्राखंड चलते हैं ना कि उत्राखंड में यह नदी कैसे बनती है और क्या होता है कि माली जी यह ग्रेटर हिमालय आपका ठीक है ग्रेटर हिमालय और इसी हिमाले वाले रीजन में आपको कुछ ग्लेसियर आपको ध्यान में रखने हैं जैसे एक ग्लेसियर का नाम है सतुपत ग्लेसियर एक ग्लेसियर बना लिजेगा चारो बार ग्लेसियर एक ग्लेसियर बना लिजेगा जिसको गंगोतरी ग्लेसियर कहते हैं और एक उत्रा खंड में ही बंदर पुछ के पास एक ग्लेसियर बना लिजेगा बंदर पुछ के पास जिसको आप यमुनोतरी ग्लेसियर के नाम से जानते हैं कि यह कुछ ग्लेशियर आपको ध्यान में रखने हैं अब इन्हीं ग्लेशियर से आप देखोगे तो कुछ नदियों का ओरिजिन होता है कुछ नदियां निकलती हैं जैसे सतुपत्थ ग्लेशियर चारू बार ग्लेशियर गंगोत्री ग्लेशियर और यमनोत्री ग्लेशियर अब देखिए सतुपत्थ ग्लेशियर से एक नदी का ओरिजिन होता है जिसको आप कहते हो अलक नंदा ठिक अलक नंदा नदी और गंगोत्री ग्लेशियर से भी अच्छा गंगोत्री के बारे में बात करेंगे पहले आईए हम लोग बात कर लेते हैं इसका ये अलक नंदा नदी जो की सतुपत्थ ग्लेशियर से निकलती है इससे कुछ ट्रिब्यूट्री आकर मिलती है कुछ सहायक नदियां इससे आकर मिलती है कहां से मिलती है उसके बारे मैं बताओंगा पहले मैं बना देता हूँ इससे कुछ नदियां आकर मिलती है जिसमें से एक नदी है जिसको धौली गंगा कहते है एक नदी है जिसको नंदाकिनी कहा जाता है एक नदी है जिसको पिंडार नदी के नाम से जाना जाता है तो यह कुछ नदियां है जो इसससे आकर मिलती है जो नदी जिसको मैंने धौ पॉलागिर नदी जो की अलग नंदा की ही ट्रिब्यूटरी है यह माना ग्लेसियर से निकलती है। माना ग्लेसियर। एक और नदी है जिसको मैंने आपको नंदा की नी बताया यह त्रिसूल ग्लेसियर से निकलती है। और एक और जिसको पिंडार नदी बताया इसको ध्यान में रखेगा यह पिंडर या पिंडार ग्लेसियर से निकलती और यह तीनों अलग-अलग जहां पर अलग-अलग प्रयाग जहां पर मिलती हैं वो अलग-अलग प्रयाग के नाम से जाना जाता है वो इस्थल जिसमें से जहां पर माना ग्लेशियर मिलता है उसको विश्णू प्रयाग कहते है जहां पर त्रिसूल से निकलने वाली नंदाकिनी मिलती है उसको नंद प्रयाग कहते है जहां पर पिंडार नदी आकर अलग नंदा से मिलती है उसको हम लोग करण प्रयाग कहते है यह हो गया ठीक है, दूसरी चीज, एक चीज और ध्यान में रखी, चारो बार ग्लेसियर से भी एक नदी का ओरिजिन होता है, और यह चारो बार से ओरिजिन होने वाली नदी, इसको हम लोग महा मंदाकिनी के नाम से जानते हैं, यह मंदाकिनी कहलाती है, और यह मंदाकिनी रिवर, इतनी चीजे ध्यान में रखेंगा पहली चीज ध्यान में रखेंगा यह गंगोत्री है और गंगोत्री ग्लेसियर से एक नदी का औरीजीन होता है जिसको हम लोग कहते हैं भागी रथी भागी रथी नदी और यहां पर देखोगे तो यह अलक नंदा यह दोनो नदियां आकर मिलती है जहां पर भागी रथी नदी और अलक नंदा आकर मिलती है उसी को हम लोग देव प्रयाग कहते हैं उत्रा खंड में टेव प्रयाग ठीक है कहां कहां मिलती है तो कई बार एकजाम में पूछा हुआ है न तो इसको जानी है रेगा फैक्ट के रूप में यह देव प्रयाग में आकर मिलती है और इसी के बाद से यह नदी भागीरथी नदी गंगा के नाम से जानी जाती है अब क्वेस्चन ये उड़ता है कि हम लोग जो भागी रथी नदी है उसको ही क्यों गंगा मानते हैं अलक नंदा को गंगा क्यों नहीं कहते हैं ये जो अलक नंदा है ये तो देखने में भी बहुत लंबी लग रही है और इसमें कई सहायक नदियां आकर मिल रही है इनकी ट्रिब्यूटरी भी बहुत जादा है इनका वॉल्यूम भी जादा है इसका बेसी न पेच्छा कृत इसकी तुलना में चोड़ा है तो आखिर में ह ठीक तो अब यहां पर एक चीज समझेगा पहली बात तो इससे एक और नदी आकर मिलती है अब आपको होमवक दे देते हैं इस नदी का ओरिजिन कहां से होता है किस ग्लेशियर से होता है यह आप पता लगाईएगा मैं बता देता हूं इसका नाम इसको भिलंगना कहते हैं भिलंगना कहते हैं किस ग्लेशियर से निकलती है यह आपको पता करना ठीक है यह होमवक दे देते हैं जहां पर भिलंगना भागिरती नदी से मिलती है टिहरी वाले जहां पर वहीं पर एक डैम बनाया गया है भारत का सबसे उचा डैम जिसको टिहरी डैम कहते हैं अब चु और यह भारत का सबसे मुचाड़ है ठीक अब यह नदी आगे बढ़ी और यह अलक नंदा आके मिल गई भागिरती से गंगा के नाम से फिर जाने जाने लगी और टेली ग्राम वाली बात दिबात करें कि पहले इधर ध्यान में रखिये है ना नहीं तो आपका कमेंट के चकर मेरे को टेली ग्राम ही बोल पाएंगे है ना पहले इधर ध्यान में रखिये इधर देखिये यहां पर पहले रिसी केस पढ़ता है रिसी केस दूसरा देखिए तो आगे चलके आपको हरी द्वार देखने को मिलता है हरी द्वार के बाद यह गंगा नदी क्या करती है मैदानी छेत्रों में प्रवेस कर जाती है तो अगर पूछा जाए कि मैदानी छेत्रों में गंगा का प्रवेस कहां से होता है तो आप कहोगे हरीद्वार से हरीद्वार के बाद से यह मैदानी छेत्रों में एंटर कर जाती है ठीक है पहली चीज दूसरी चीज अब आपको यह भी जानना जरूरी है कि आखिर में यह भागिरती नदी जो है और अलक नंदा नदी जो है तो अलक नंदा नदी भागिरती नदी से क्यों मिलती है तो आपको पता है कि जिस भी नदी का बेसिन गहरा होगा जैसे मालीजे यह नदी है और यह एक और नदी है इस एक और नदी का बेसिन है लेकिन इस नदी का जो बेसिन आप देख रहो मालीजे यह नदी जो है इस नदी का बेसिन गहरा है बेसिन जो है गहरा यह इस तरीके से बह रही है अब दूसरी नदी जो बह रही है उसका बेसिन थोड़ा सा उतला है तो यह नदी क्या करेगी इसमें आकर बिरेगी ने गिरेगी ऐसे आकर गिरेगी इसका पानी इसमें गिरेगा तो एक चीज ध्यान में रखेगा किसी भी नदी की बात किया जाए यह जरूरी नहीं कि यह नदी बड़ी है तो यह में नदी है ऐसा नहीं है कभी कभी क्या होता है बड़ी नदियां छोटी नदियों में जाके मिल जाती है और फिर यह उस नदी के नाम से जानी जाने लगती है तो आप इसको ऐसे समझे कि यह जो अलक नंदा नदी देख रहा हो ये अलक नंदा नदी कई नदियों का जल तो प्राप्त करती है और इसका बेसिन भी चोड़ा है काफी जल इसतर भी रहता है लेकिन चूकि भागिरती नदी को अगर आप देखोगे तो इसका बेसिन गहरा है और बेसिन गहरा होने के वज़े से यह अलक नंदा नदी भागिर रथी नदी से इस तरीके से आके मिल जाती है तो यही भागी रथी नदी आगे जो है वह गंगा नदी के नाम से जानी जाएगी ठीक है ठीक है चलिए अब यह हो गई आपकी गंगा नदी इतने में कोई डाउट है तो पूछ लीजिएगा आगे बढ़ते हैं और एक चीज और जान लिजे एक चीज और मैं बता दूं आपको यमुनोत्री ग्लेसियर से एक नदी का ओरिजिन होता है जो उत्तराखंड से निकलती है और थोड़ी दूर तक यह उत्तराखंड और हिमान्चल प्रदेश के बीच में बहती है और यहां से बहने के बाद यह ह अर्याना के बाद देखोगे तो दिल्ली इसे के किनारे बसा हुआ है दिल्ली को आती है और दिल्ली में आने के बाद यहां फिर यूपी पहुंशती है और यूपी में सहारनपूर में यूपी में एंटर कर जाती है सहारनपूर से और यह यूपी में बिजनौर से एंटर क करती है तो बिजनोर से गंगा और सहारनपूर से आप देखोगे तो इसका ओरीजिन होता है दूसरी चीज आप एक चीज यहां पर और ध्यान में देखिएगा यह उत्तराखंट हिमांचल प्रदेश हर्याना और दिल्ली और यूपी यह पांच यूनियन टेटीज और अगर ह इस तरीके से यह बैती है बाकी टाइम जो है हमादा गंटा आपको एक्स्टा पढ़ा दिये हैं तो आज यहीं पर रहने देते हैं क्योंकि गंगा में आगे बताने में टाइम लग जाएगा तो आज यहीं रहने देते हैं इसको रिवाइज करेए कल या परसू जब भी क्ल क्लास होगा तो गंगा नदी को बहते पढ़ाते हुए मैं आपको पेनेंसुलर रिवर के बारे ही बता दूँगा ठीक है रहने देते हैं बाकी कोई डाउट होगा तो कमेंट में पूछ लीजेगा मैं देखके आपको एंसर दे दूँगा ठीक है कि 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 अब कि जितनी भी नदिया मैंने पढ़ाई है मेरा न्यू बैच मेंस के लिए स्टार्ट हो रहा है ना मेरा न्यू बैच मेंस के लिए स्टार्ट हो है जो कि आपका 20 26 कि नवेंबर से हो रहा है और एक बैच आपका 25 अब करेंगे यह भी मेंस के लिए है इसमें हम लोग इंडियन और फिस्कल जाग्रफी को पढ़ेंगे यह भी मेंस के लिए तो दो बैचिस स्टार्ट हो रहें अभी एक रणिंग में है इंडियन जोगर्फी का जिसमें हम लोग प्रिलिम्स को ध्यान में रखते हुए बात कर रहें तो अभी तक जितना मैंने पढ़ाया यह ब्रह्मपुत्र नदी के बारें बताया गंगा नदी के बारें जि चलिए तब तक के लिए बबाद टेक किया यह ओप्शनल तो नहीं है यह मेंस के लिए ओप्शनल के लिए अभी नहीं है ओप्शनल के बारें मैं सोच रहा हूं जनवरी के बार बबाद टेक किया हाँ RO के लिए है RO UPSC UPPSC Mapping तो हर जहां काम आता है न तो यह वाली चीजे तो आपका है वो मेंस वाला RO के लिए नहीं है हाँ RO का मतलब आपके लिए काम देगा जब हम ECONOMY वाला पढ़ाएंगे तो इसे MINERALS वाली जब बात करेंगे कि विस्व के MINERALS प्रदेशों की बात करेंगे अलग-अलग खरीजों की बात करेंगे करिशी के प्रकारों की बात करेंगे परिवहन की बात करेंगे तो आपको benefit देगा चली तब तक के लिए बाबाट टेक किया जाने से पहले थोड़ा सा आपको भी बता दू कि आन ऐकाडम और टू के लिए यही आपका मेंस के लिए होगा विजयी भवा यह यूपी PST मेंस हिंदी एंड एस बैच है इसका लाब उठा सकते हैं यूपी PST मेंस आफ्शनल बैच भी चल रहा अलगलग सब्जिक्ट का इसके लामा यूपी ट्रीपल सी यूपी पीसी यह आपका मेंस एंसर राइटिंग बैच है जी एस पेपर टू के लिए विजई भवा नामक मेंस हिंदी और इंग्लिस बैच है पाकियाने कैडमी अगर यूपी पीसी से जुड़ते तो इन सभी एक्जाम्स की बेतयारी साथ में कर पाओगे फीस आपको पता है 24 मंद की 13,000 के सम्थिंग 12 महिने की 9,000 के सम्थिंग 10% का डिसकाउंट मिल जाएगा अगर आप मेरे कोट का यूज करोगे तो लाइक सियर सब्सक्राइब करना न बुलें तब तक के लिए बबाबाए टेक किया